हेलो किसान भाइयों, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो किसान भाइयों, आज हम लोग आए हैं अपने धान के खेत में दवाई छिड़कने के लिए। आप पीछे देख सकते हो ये मेरा धान का खेत है जो लगभग अभी जो अभी साठ से लगभग पैंसठ दिन का हो गया है। तो इसमें कुछ कुछ समस्या देखने को मिल रहा है, जिसमें कि मुख्यतः सीड ब्लाइट, जो कि आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। नीचे आप लोगों को दिखाता हूँ, ये जड़ के पास यहाँ दिखता है, जो नीचे से ऐसे पैरे के समान जो धान का फसल होता है ऐसे होने लगता है नीचे से। खैर इसका स्पॉट ना यहाँ पास दिखता है, लेकिन ये स्पॉट अभी दिख नहीं रहा है, तो खैर दिखाऊंगा अगर दिखेगा तो। और इसमें ना ब्लाइट ब्लास्ट की भी समस्या है, जिसमें यहाँ मतलब पत्तियों में कहीं कहीं पास धब्बा रहता है। अगर धब्बा हो जाए और अगर ऐसा बीमारी मतलब ब्लास्ट हो गया या फिर सीड ब्लाइट या फिर तना छेदक वगैरह लग गया तो लगभग फसल को लगभग साठ से पैंसठ प्रतिशत तक नुकसान पहुंचा सकता है। तो आप लोगों को दिखाता हूं कि मैं क्या क्या दवाई का छिड़काव कर रहा हूं। किसान भाइयों, मैं अपने फील्ड में इन दवाइयों का स्प्रे कर रहा हूं। तो सबसे पहले आपको दिखाता हूं ये हेक्साकोनाजोल, जो कि कॉन्टैक्ट प्लस के नाम से आ, मिलता है, और जो कि हेक्साकोनाजोल पाँच परसेंट एस सी फॉर्म में है। और उसके बाद मैं छिड़क रहा हूँ तना छेदक के लिए 505 है। अभी खैर शुरुआती स्टेज है तो इतना ज़्यादा खैर भारी दवाई नहीं लगता, इससे 505 में ही 20 से 25 दिनों के लिए मतलब जो भी जितने भी इंसेक्ट रहते हैं इनसे कंट्रोल हो जाता है। और ये एक और छिड़ रहा हूँ ब्लास्ट के लिए है ये, तो ये ट्राइकोनाजोल है जो कि पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्म में है। किसान भाई, बारी बारी से आपको इन दवाइयों के बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले ये देखते हैं हम लोग हेक्साकोनाजोल के बारे में। तो किसान भाई, ये एक प्रकार का फंगिसाइड है जो कि धान, सोयाबीन, टमाटर जितने भी सब्जी वर्गीय फल है और धान वगैरह में मुख्यतः इसमें छिड़काव किया जाता है, जो कि धान में सीड ब्लाइट के लिए मुख्यतः काम करते हैं। इसके साथ ही ये बहुत सारे जितने भी फंगिस जितने भी फंगस से जनित बीमारी होते हैं उनको भी ये कंट्रोल करता है। और ये सिस्टमिक फंगिसाइड है जो कि इसका असर बहुत दिनों तक रहता है। इसके बाद देखते हैं किसान भाइयों, हम लोग इंसेक्टिसाइड जो कि 505 के नाम से जाना जाता है, इसका टेक्निकल क्लोरपायरीफॉस और साइपरमेथ्रिन का रहता है, जो कि ये जितने भी फसल में लगने वाले इंसेक्ट रहते हैं, जैसे थ्रिप्स हो गया, पत्ती मोड़क हो गया और फल छेदक और पॉड बोरर, ये जितने भी इंसेक्ट दवाई फसलों में लगते हैं सभी इंसेक्टों को ये कंट्रोल करता है। तो इसका भी जो असर रहता है बहुत दिनों तक रहता है और ये बहुत अच्छी दवाई है। इसके बाद ये ट्राइकोनाजोल है जो कि ये भी फंग सिस्टमिक फंगिसाइड है, जो कि धान में मैं ब्लाइट के लिए छिड़क रहा हूँ, इसका भी मतलब असर अच्छा रहा है। और अंत में ये चिपको है जो कि सिलिकॉन स्प्रेडर है, जो कि आप लोगों को पता है कि अगर चिपको अगर डालते हैं तो दवाई का जो असर रहता है पत्ती में इसका चिपकने की क्षमता ज़्यादा रहता है। तो इस इन सभी दवाइयों को मैं स्प्रे इसका खैर मात्रा आप लोगों को बता देता हूँ। तो ये मैं बैटरी वाले स्प्रेयर में छिड़क रहा हूँ दवाई को। तो बैटरी वाले जो पत तो ये बैटरी वाले पंद्रह लीटर का पंप होता है, जिसमें ये हेक्साकोनाजोल पंद्रह पचास एम एल और ये ये चालीस एम एल इंसेक्टिसाइड ये पाँच सौ पाँच को और ये इसको ये जो पैकेट आता है ये खैर पाउडर फॉर्म में है तो इसको आठ स्प्रे बनाना रहता है, एक एक एकड़ के लिए रहता है। तो इस प्रकार से इन सभी का मतलब एक साथ घोल बनाकर हम लोग दवाई पंप में छिड़क सकते हैं। और यदि हम लोग पावर स्प्रे में दवाई को छिड़कते हैं तो आपको पता है इसका इसका मात्रा जो डोज रहेगा ये डबल हो जाएगा। किसान भाई जानकारी कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।